Press the bell icon and never miss any update from G&N. केमत पर बेंजी की नाराजगी मोल नहीं लेना चाहती क्योंकि नजर 2019 के चुनाप पर है। हाल ही के रिजल्ट बता रहे हैं कि कॉंग्रेस और बस्पा ने बाजपा की 20 लोग सबस यूटो पर सैंद मारी है। अध्य प्रदेश में अब स्यासत की जमिन 2019 के लिए तेयार हो रही है। चंबल से लेकर बिंद्या तक मालवा निमांड से लेकर मध्य छेतर की ऐसी 32 सीटे हैं जहां पर 500 से 2000 बोटों के कारण कॉंग्रेस के प्रतियाशी चुनाब हाने हैं। बस्पा उनके हिस्से का बोट ले गई और बाजपा मामुली अंतर से चुनाब जीत गई। ऐसी ही 12 विधान सवा सीटे हैं जहां पर कॉंग्रेस को मामुली अंतर से जीत हांसिल हुई है। यहां भी बस्पा फैक्टर रहा। 300 बोटों से लेकर 2000 के बीच हुई इस हार जीत में बस्पा का बोट काटना निल्लायक रहा है। इन सीटों पर बस्पा ने बाजपा को नुक्सान पहुचाया है। एट्रोशिटी एक्ट के बिवाद में बंद हुआ भारत बंद में मध्या प्रदेश के गुवालियर चंबल छेतर में जाती गत संगर्श हुआ जिसमें कई बस्पा समर्थकों पर हमले दर्ज हुए। मायावती ने अपना चुनावी दाप खेलते हुए कॉंग्रेस सरकार को यह मामला हटाने की मांग करते हुए समर्थन वापस लेने की दंगी देडाली। दरसल बस्पा इस छेतर में अपने जमीन को तियार कर चुकी है। कॉंग्रेस के स्टार केमपेनन जोती रादित्य है, सिंध्या के संसद्य छेतर कोलस में ही बस्पा ने अपनी मचबूत पकड़ बताते हुए भाजपा को जितवा दिया है। वहीं ग्वालियर संग भाग में वयक तागत से उब्री है। राजनिती कयास लगाया जा रहे हैं कि 2019 के चुनाब के पहले कॉंग्रेस बस्पा का साथ हो सकता है। ऐसे में कॉंग्रेस की 14 सीटों पर हाली में दर्च की गई जीत और बस्पा की 6 सीटों पर उब्री मचबूत भाजपा को तसका आखड़ा पार नहीं करने देगी। लोग सभा की कुल 29 सीटों पर फिलाल 26 पर भाजपा और 3 पर कॉंग्रेस है। Bureau Report Global News Network Press the bell icon and never miss any update from GNN